हेलो दोस्तों नमस्कार। और आज हम लेके आए हैं EVS का सेकंड पार्ट जो आपका UPTET के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं इसके साथ। लघुत्तम वर्धन काल का जीवोम है, लघुत्तम वर्धन काल का जीवोम है सवाना, टैंगा, चैपरेल या टुंड्रा। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा आपका। तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा आपका? टुंड्रा रहता है। कौन सा? टुंड्रा। जो टुंड्रा प्रदेश होते हैं वो वाला। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्न में से कथनों पर विचार कीजिए। टैंगा जीवो कांड यूरोप तथा एशिया के भागों तक फैला हुआ है। टैंगा विश्व का सबसे बड़ा आर्थिक जीवों है। टैंगा में बहुत अधिक शंकुधारी वृक्ष उत्पन्न होते हैं। तो आपको इसमें से राइट बताना है सही कौन सा है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन सा है? दूसरा, तीसरा, पहला, दूसरा और तीसरा, डी वाला सही है। प्राकृतिक वनस्पति का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र है सदाबहार वन, पतझड़ वन, शंकुर वन या टैंगा शंकु। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कौन? पतझड़ वन। ठीक है, ध्यान रखना कौन सा होगा आपका? पतझड़ वन। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्न में से किस प्रकार के वन भारत में सर्वाधिक विद्यमान है? भारत में सबसे कौन से वन पाए जाते हैं इसकी बात करते हैं हम लोग। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, उष्णकटिबंधीय शुष्क पतझड़, शुष्क पतझड़। निम्न में से सुनिश्चित कीजिए तथा प्रबंध कोड बताइए। जीवांश वनस्पति, वनस्पति, सवाना, झाड़ियाँ, अल्पट, टुंड्रा, कोणधारी। ठीक है, ये कौन किस में आपका जाएगा सही बताना है। तो इसका राइट आंसर चला जाएगा आपका, निम्न से सुमिलित कीजिए प्रथम कोड कौन सा सही होगा। तो इसका मतलब राइट आंसर हो जाएगा आपका जो वन है, है ना, क्या है आपके वन। ठीक है, तो वन, तो वन कैसे होते हैं आपके? को कोणधारी। ठीक है, सवाना, तो सवाना हो जाएगा आपका झाड़ तक घासें होती है ना, मतलब मरुस्थली जो होता है वो आपका क्या होता है? अल्पाइन। और टुंड्रा जो है वो आपका क्या हो जाएगा? उष्णकटिबंधीय जंगल। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ इसका राइट आंसर जो होगा वो कौन होगा आपका? डी होगा सही। अमेर दक्षिण अमेरिका का चौड़ा वृक्ष रहित घास का मैदान कहलाता है। ठीक है, अमेरिका का वृक्ष जो मैदान है वो क्या कहलाता है ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हम लोग ढूंढते हैं, दो ऑप्शन इधर भी हैं, तो पेरियर पीस्ट और उधर समाना था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा रहेगा? ठीक है, बी रहता है। कौन सा? बी। और बी कौन सा आपका? पंपाच। ठीक है, निम्न में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? ठीक है, ये आपको राइट करना है। तो इसमें सम्मिलित जो नहीं है वो आपका ए वाला नहीं है, साल जो है वो केरल में नहीं है, ये ध्यान रखना है आपको। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, वनस्पति प्रधान पारिस्थितिकी तंत्र को कौन सी संज्ञा प्रदान की गई है? वनस्पति प्रधान पारिस्थितिकी तंत्र को कौन सी संज्ञा प्रदान की गई है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, फॉर्मेशन। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, किस बायोम में प्राथमिक उत्पादन सर्वाधिक पाई जाती है? ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा आपका? विषुवतीय वन बायोम। नेक्स्ट बात करते हैं, भारत वन प्रबंधन संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो आपका राइट आंसर होगा कहाँ होगा ये? भोपाल। नेक्स्ट करें, महोगनी, रोजवुड तथा अबूनस किस वायु के वृक्ष हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन आपका? विषुवतीय वन बायोम। ठीक है, विषुवतीय वन बायोम। ठीक है, महोगनी, रोजवुड तथा अबूनस किस वायु के वृक्ष माने गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका विषुवतीय वन बायोम। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, विश्व का सर्वाधिक विक्षुब्ध प्रसन्न तंत्र कौन सा माना जाता है? कौन सा माना जाता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मानसूनी बायोम। ठीक है, ध्यान रखना। अगली बात करते हैं, साल, सागौन तथा शीशम किस बायोम के वृक्ष हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन? मानसूनी बायोम के हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, भारत का सुंदरबन उदाहरण है, तो ये आपको सबको पता होगा ज्वारीय वन का उदाहरण है। किसका है? ज्वारीय वन का। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, कौन सा बायोम सबसे कम जैव विविधता तथा जैव भार वाला बायोम है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन सा है? टुंड्रा बायोम। कौन होगा? टुंड्रा बायोम। ठीक है, ध्यान रखना। नेक्स्ट बात करते हैं, सूची को सम्मिलित कीजिए। तो सूची को क्या करना है? हमें सम्मिलित करना है। तो इसमें आपको दिया हुआ कि एक तरफ वन जो घास के मैदान है वो दे रखे हैं और दूसरी तरफ, ठीक है, तो पेरियार जो है वो किसका है, इसमें सम्मिलित करना है आपको।
तो इसका ठीक है, पेरियार, अफ्रीका, पंपाज, बेल, डाउन्स, ये किन किन की घासें हैं वो वाले आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। तो इसको हम लोग राइट करते हैं और आपको रिवीजन भी हो जाएगा से, ठीक। तो इसको स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पेरियर जो वो आपका है वो उत्तरी अमेरिका की घास है। पंपाज जो है वो आपकी कहाँ की है, अफ्रीका की है। बेल्ट्स जो है वो आपकी कहाँ की है, तो ऑस्ट्रेलिया की है। और जो डाउन्स है वो कहाँ की है, अफ्रीका की है। तो इस हिसाब से आपका जो राइट आंसर जाएगा वो कौन सा जाएगा, तो सी जाता है। कौन सा, सी आपका राइट आंसर है। एक मिनट को, सी नहीं होगा इसका, सी नहीं होना चाहिए, इसका कौन होगा, इसका बी राइट आंसर होगा। तो इसका मतलब हुआ पेरियार जो है वो उत्तरी अमेरिका का हो गया, ठीक है। और जो पंपाज है वो अर्जेंटीना हो गया, ठीक है। और बेल्ट्स जो है वो अफ्रीका का हो गया, ठीक है। और जो डाउन्स है वो ऑस्ट्रेलिया का हो गया। तो ये आपका राइट आंसर रहेगा। तो इसको दूसरा वाला इसका सही है। रेडियार किस बा, बायोम का जंतु है? रेडियार किस बायोम का जंतु है? रेडियार जो है किस बायोम का, तो टुंड्रा बायोम का है, ध्यान रखना इसको। नेक्स्ट बात करते हैं, अफ्रीका के जायरे बेसिन की कौन सी जनजाति अपना घर पेड़ों के ऊपर बनाती है? पेड़ों के ऊपर बनाती है, तो ये आपको बताना है, ठीक है। तो कौन सा है वो, पिग्म, पिग्मी। कौन बनाती है, पिग्मी। सागर तलीय पर पाए जाने वाले पादपों तथा प्राणियों को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा रहेगा, तो वो रहता है आपका सी। कौन सा रहेगा, सी, बेन बेनथस। कौन है, बेनथस, ठीक है। मैदानी क्षेत्रों में पारिस्थितिकी की संतुलन को कायम रखने के लिए आवरण का न्यूनतम परसेंट होना चाहिए, ठीक है। तो इसका कितना परसेंट होना चाहिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पच्चीस परसेंट। नेक्स्ट, वन महोत्सव सप्ताह कब मनाया जाता है? वन महोत्सव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है, ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन का हो जाएगा सी, ठीक है, एक जुलाई से सात जुलाई के बीच वन महोत्सव सप्ताह मनाया जाता है। नालोज तथा कंपोज घास किस बायोम के अंतर्गत आते हैं? ठीक है, तो ये दोनों जो आएंगे वो उष्णकटिबंधीय वायु घास के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट, कनाडा में शीतोष्ण कोणधारी वन काटने का व्यवसाय करने वाले लोगों को क्या संज्ञा प्रदान है? क्या संज्ञा प्रदान है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, तो है ए, लंबर जैक। कौन सा है, लंबर जैक, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, पश्चिमी हिमालय में उच्च पर्वतीय वनस्पति वनस्पति तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई तक उपलब्ध होती है, जबकि पूर्वी हिमालय में वह चार हज़ार मीटर की ऊंचाई तक उपलब्ध होती है। एक ही पर्वत श्रेणी में किस विविधता का कारण है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपको करना होगा किस विविधता का कारण है। तो इसकी बात कर लेते हैं हम लोग। पूर्वी हिमालय की पश्चिमी हिमालय की ओझा अधिक ऊंचाई है। पूर्वी हिमालय में पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा अधिक मानसूनी वर्षा होती है। पूर्वी हिमालय के चट्टानों का उर्वरक होना, पूर्वी हिमालय का दक्षिण दिशा की ओर मुड़ना। ठीक है, आपको इसमें से राइट बताना है कि राइट आपका आंसर कौन सा होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी। क्या रहेगा आपका राइट आंसर कौन रहेगा? बी रहेगा। पूर्वी हिमालय पश्चिमी हिमालय की अपेक्षा अधिक मानसून वर्षा होती है। ठीक है, तो इसलिए आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग जैतून की फसल। जैतून की फसल उष्ण जलवायु की है, शीतोष्ण जलवायु में भूमध्य या टैंगा जलवायु की है। ठीक है, भूमध्य सागरीय जलवायु की है। कौन सी? भूमध्य सागरीय जलवायु की है। नेक्स्ट बात करते हैं, किस किसी भी बायोम में प्राणी जीव जब उसकी क्रियाशीलता की तीव्रता तथा उसकी संख्या किस पर निर्भर रहती है? किस पर निर्भर रहती है? ठीक है, किस पर निर्भर रहती है? तो इसका आंसर सही हो जाएगा वनस्पति की संरचना, सकल बायोमास एवं जातियों के संगठन पर। ठीक है, किस पर रहती है? संगठन पर। इसके बाद किस बायोम में चराई अनुक्रम का पूर्ण विकास हुआ है? चराई का पूर्ण विकास हुआ है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर है सवाना बायोम का। नेक्स्ट, स्टेपी जलवायु की सबसे बड़ी विशेषता है। स्टेपी जलवायु की सबसे बड़ी विशेषता है तो उच्च वार्षिक तापांतर, उच्च वार्षिक तापांतर। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, विश्व के किस बायोम को प्रमुख अन्न भंडार तथा दुग्ध व्यवसाय के कोड स्थल की उपमा प्रदान है? विश्व के किस बायोम को प्रमुख अन्न भंडार तथा दुग्ध बायोम के कोड स्थल की उपमा प्रदान है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा शीतोष्ण वायु, शीतोष्ण घास बायोम, शीतोष्ण घास बायोम। नेक्स्ट, सागरीय बायोम में प्राथमिक उपभोक्ता किसे कहा जाता है? सागरीय बायोम में प्राथमिक उपभोक्ता किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा आपका कौन सा है? बी है, जुप जुप्ले कटन। कौन है? जुप्ले कटन, ये आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं, निम्न में से तत्व कौन सी एक हिमालयी वनस्पति जाति नहीं है, है ना, कौन सी हिमालयी वनस्पति जाति नहीं है, ठीक है। तो इसका ये आपकी देखो जूनिपर हिमालय है और सिल्वर फर है और स्प्रूस भी है, लेकिन महोगनी इसकी प्रजाति नहीं है। तो ये तो सब आपकी हैं ही और ये आपकी नहीं है, ध्यान रखना। निम्न में से कौन सा भारत में निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है? निर्वनीकरण का प्रभाव नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका सी है, नगरीकरण। क्या है आपका? नगरीकरण, ठीक है। अवोनी तथा महोनी वृक्ष संबंधित हैं, मतलब किस वन से संबंधित हैं ये आपको बताना है। कोणधारी वनों से, पतझड़ वनों से, अव्यवती आयतनवती मानसून वनों से, या आयनवती सदाबहार वनों से, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है कौन सा आपका? सबसे लास्ट वाला रहता है, यानी कि डी रहता है। कौन सा रहेगा आपका? डी रहेगा, आयनवती सदाबहार वनों से। नेक्स्ट, भारत निम्नलिखित वनस्पति प्रजातियों में से किसका एक बृहत्तम क्षेत्रीय विस्तार है? बृहत्तम क्षेत्रीय विस्तार है साल का, शीशम, सागौन या देवदार। साल, शीशम, सागौन या देवदार। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर जो है वो कौन सा है? सी है, सागौन। कौन सा है? सागौन। विषुवत वर्षा वनों को दूसरे किस नाम से जानते हैं? विषुवत वर्षा वनों को दूसरे किस नाम से जानते हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर आपको बताना है और इसका राइट आंसर कौन सा है? सेल, सेलवास। किस नाम से जानते हैं? सेलवास जानते हैं। इंपॉर्टेंट रहेगा, ध्यान रखना। राष्ट्रीय वन की कार्य योजना का लक्ष्य भारत में 33% भू क्षेत्र को किस वर्ष तक वृक्षारोपित कर, अ, करने का था? ठीक है, कब तक करने का था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा? 2012 तक। कब तक? 2012 तक। भारत में निम्नलिखित वन प्रकारों में से किस एक का बृहत्तम क्षेत्रफल है? बृहत्तम क्षेत्रफल है, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? बृहत्तम क्षेत्रफल है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, आपका राइट आंसर जो है वो होगा आपका कौन सा इसमें से? शीतोष्ण आर्द्र पर्णपाती वन। छोटा नागपुर के जंगल हैं, ठीक है, पतझड़ सदाबहारी, स्टेपी सदवा पतझड़ स्टेपीज, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा कौन सा है? पतझड़ व सवाना है, ठीक है, ध्यान रखना, पतझड़ व सवाना है। निम्न में से कौन सा युग्म एक सही सुमेलित नहीं है? सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? देखो टीक इस जम्मू कश्मीर में है, टीक जो है वो जम्मू कश्मीर की घास है, ये देवदार जो वृक्ष मध्य प्रदेश में सबसे पाए जाते हैं, ये भी सही है, ठीक है। और चंदन कोस्ट केरल और सुंदरी पश्चिम बंगाल, तो सुंदरी पश्चिम बंगाल में तो सही है, ठीक है ना। तो इसमें गलत कौन सा है फिर? सुंदरी, सुंदरी चंदन कोस्ट केरल, ठीक है, तो इसका कौन सा रखा गलत नहीं है। क्वेश्चन एक बार रिपीट कर लेते हैं। क्वेश्चन जो कह रहा है वो कह रहा है आपका कि निम्न से कौन सा वन भारत में आर्थिक दृष्टिकोण से नहीं है, सॉरी, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही युग्म है? तो सही युग्म छांटा गया है, सही युग्म छांटा है, ठीक है। तो इसका सही युग्म देख लेते हैं। ये टीक जो है वो जम्मू कश्मीर में नहीं पाया जाता, तो ये गलत, ये भी गलत हो गया, ठीक है। और अगला साथ क्वेश्चन थोड़ा डिस्टर्ब होता पड़ना हमें नहीं लग रहा था वो, ठीक है। तो इसमें ध्यान रखना जो सम्मिलित है, चंदन कोष्ठ ये केरल में नहीं है, लेकिन सुंदरी वृक्ष है वो पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं, तो यही सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, निम्न में से कौन सा वन भारत में आर्थिक दृष्टिकोण से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? दृष्टिकोण से क्या है सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, ये आपसे पूछा गया है। तो ज्वारीय वन है, सदाबहार वन है, कांटेदार वन है, पतझड़ वाले वन है, तो इसमें से आपको राइट आंसर बताना है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है कौन सा? पतझड़ वाले वन, बहुत ध्यान रखना ये। तो निम्नलिखित में से कौन सा वन भारत में आर्थिक दृष्टिकोण से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो आप बताओगे पतझड़ वाले जो वन हैं वो आर्थिक रूप से सबसे महत्वपूर्ण रहते हैं। काले वन पाए जाते हैं फ्रांस में, जर्मनी में, ठीक है, चेकोस्लोवाकिया में या रोमानिया में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है कहाँ? जर्मनी। और ब्लैक फॉरेस्ट जो जंगल है ना, वो सॉरी पर्वत है, वो भी यहीं पे पाया जाता है। तो काले वन ध्यान रखना जर्मनी में पाए जाते हैं। निम्न में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट माना जाता है? तो ध्यान रखना ये कौन माना जाता है इसका, तो इसका राइट आंसर कौन होगा? You, यूकेलिप्टस, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस एक का कुल वन क्षेत्र न्यूनतम है? कुल वन क्षेत्र न्यूनतम है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका? सी होगा, हरियाणा। सबसे कम न्यूनतम जो है वो हरियाणा। निम्न राज्य समूह में से किसमें वन कुल भौगोलिक क्षेत्र के 75% से अधिक क्षेत्र पर धारित हैं? धारित हैं। तो ये आपको कहूँगा अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर और नागालैंड, इसमें वृक्ष 25% है। हमारा राष्ट्रीय वृक्ष कौन सा है? तो ये आपको सभी को याद होगा, आपका राष्ट्रीय वृक्ष है वो कौन सा है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन होगा? बरगद।
कौन सा है? बरगद, ठीक है। निम्नलिखित कथनों में विचार कीजिए, ठीक है। इसमें आपको क्या करना है? विचार करना है, और विचार करना है तो इसमें अगले आपको साइन भी लगाने हैं। ये रहा आपका, ठीक है। तो आप पढ़ लो इसमें। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग 20% क्षेत्र वन के रूप में है और कुल वन क्षेत्र में से लगभग 40% संग्रह है। राष्ट्रीय वन कार्यक्रम का उद्देश्य भारत के एक तिहाई को वृक्ष वनों से ढकना है। उपयुक्त में से कौन सा सही है? ठीक है, तो आपको इसमें से राइट बताना कि कौन सा सही है। तो इसका केवल सेकंड सही है, बाकी पहला क्या है? गलत है। तो यहाँ तक आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग, फिर वैसे ही क्वेश्चन आ गया है, निम्न में कार्यों का ध्यान दीजिए। वर्णीकरण और व्यर्थ भूमि का विकास, पूर्ण विकास, विद्यमान वनों में पुनः पौधारोपण, ठीक है, लकड़ी के अन्य विकल्पों को प्रोत्साहन और अन्य प्रकार के ईंधन की पूर्ति, पीड़कों और कीटों से होने वाले क्षय से मानव क्षेत्र की हानि को रोकने के लिए पीड़क नाशक और कीटनाशकों के व्यापक प्रयोग का संवर्धन। उद्योग में कौन सी राष्ट्रीय नीति 1988 से सम्मिलित है, ये आपको बताने हैं। तो इसमें राइट आंसर जो आपका रहेगा वो कौन सा रहेगा, ये पूछा गया है आपसे, ठीक है। तो इसका रहता है ए, कौन सा सही रहेगा? ए। तो इसका वन टू थ्री जो है वो क्या है आपके सही हैं। अगली बात करते हैं हम लोग, कुंजवन कहाँ वितरित हैं? कुंजवन कहाँ वितरित हैं? तो इसका राइट आंसर होगा उत्तरी अफ्रीका में। कहाँ? उत्तरी अफ्रीका में। दिल्ली, अलीगढ़, आगरा, मथुरा, मेरठ तथा मुजफ्फरनगर किस प्रतिनिधित्व करते हैं? किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा सी, रूपांतरित सवाना के। किसका? रूपांतरित सवाना के। क्राउन साइनस नामक परिदृश्य कहाँ मिलता है? परिदृश्य कहाँ मिलता है? ठीक है, तो इसका राइट आंसर उष्ण कटिबंधीय वर्षा वनों में। उष्ण कटिबंधीय वर्षा वनों में। कौन सा धरातलीय जीवों वनस्पतिक विकास व जीव समुदाय के दृष्टि में सर्वाधिक उन्नत करता है? सर्वाधिक क्या करता है? उन्नत करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका कौन सा रहेगा? सी रहता है इसका, उष्ण सदाबहार कटिबंधीय, उष्ण सदाबहार कटिबंधीय, ठीक है। नेक्स्ट बात, जिस जीवों की भूमि अम्लीय तथा अल्प खनिज पदार्थ वाली होती है, ठीक है, पदार्थ वाली होती है, तो इसका राइट आंसर शंकुआधार वन। कौन सा होगा? शंकुआधार वन। दो विभिन्न समुदाय के बीच का संक्रांति क्षेत्र कहलाता है, ठीक है, तो इको स्पीयर कहलाता है। कौन कहलाता है आपका? इको स्पीयर कहलाता है। नेक्स्ट बात करते हैं, उष्णकटिबंधीय वर्षा वन काट दिए तो वह उष्णकटिबंधीय पर्यावरण वन थे, शीघ्र पुनरुत्थान नहीं हो पाते। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वर्षा वन की मृदा में पोषक एवं, ठीक है, मैं एक बार आपको पढ़ देता हूँ, स्पष्ट थोड़ा धुंधला हो रहा है शायद इसमें क्वेश्चन। यदि उष्णकटिबंधीय वर्षा वन काट दिए जाएं तो वह उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन की तुलना में शीघ्र पुनर्योजित नहीं हो पाते। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वन वर्षा मुद्रा में पोषकों का अभाव हो जाता है, पहला ऑप्शन है। वर्षा वन में वृक्षों के प्राबध्यों की जीवन क्षमता दुर्बल हो जाती है। वर्षा वन की जातियां धीमी गति से बढ़ती हैं। विदेशज जाति वर्षा वन की उर्वरक मृदा पर अतिक्रमण कर देती है। ठीक है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा आपका? तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो है आपका ए। कौन सा है आपका? ए है, ध्यान रखना इसको, कौन सा है आपका? ए है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं। भारत में अतिसंघनन वनों का सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो आपको ध्यान रखना अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है अतिसंघनन वनों का क्षेत्र। फिर हम कथन की बात कर लेते हैं। आपके कथन आते नहीं है वैसे तो हम इसे छोड़ते चलते हैं, अगली बात कर लेते हैं हम लोग। पेड़ पौधे एवं जंतुओं को सर्वाधिक विविधता की विशेषता है, तो उष्णकटिबंधीय अर्धवन। नेक्स्ट बात करते हैं। भारत के भारत के निम्नलिखित में से कौन कौन नगर वृक्षारोपण में विशेषता रखता है? वृक्षारोपण में विशेषता रखता है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा डी, बालपराई। कौन होगा? Valparai. Next, national bureau of of plant genetic resources स्थित है, तो कहाँ स्थित है ये आपका? तो आप बता देंगे इसे आप, ये है आपका नई दिल्ली में। कहाँ है? नई दिल्ली में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, किस देश उसके भौगोलिक क्षेत्र का उच्चतम प्रतिशत वन क्षेत्र है? तो ध्यान रखना जापान का है। कहाँ का है? जापान का है। नेक्स्ट बात करते हैं, प्रतिवर्ष कतिपय विशिष्ट समुदाय जनजाति पारिस्थितिक रूप में महत्वपूर्ण मास भर चलने वाले अभियान त्योहार के दौरान फलदार वृक्षों की पौधों का रोपण करती है। निम्नलिखित में से कौन से ऐसे समुदाय जनजाति हैं? ठीक है, तो आपको राइट आंसर बताना है इसका। तो इसका क्या होगा आपका? We right answer होगा, गोंड और कोकरू। ठीक है, अगली बात करते हैं, यदि आप हिमालय से होकर यात्रा करते हैं तो आपको वहाँ निम्न में से किस पादप, किन पादपों के प्रतीक रूप से उगते हुए दिखने की संभावना है? ठीक है, तो बाज, बांज, बुरुवंश और चंदन, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा कौन? एक, केवल एक और दो, मतलब ये दोनों आपके क्या रहेंगे, सही रहेगा, ध्यान रखना, एक और दो। नेक्स्ट बात करते हैं, पर्यावरण का संतुलन बनाए रखने के लिए वन अंतर्गत क्षेत्र होना चाहिए, ठीक है। मतलब कितना होना चाहिए जो पर्यावरण संतुलित रहे, तो इसका तैंतीस परसेंट होना चाहिए। कितना होना चाहिए? तैंतीस परसेंट, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, छूसी फर्स्ट और ये ये कोई दिक्कत नहीं आपके नहीं आते हैं वाले, ठीक है। दो आपके ये छोड़ते जाते हैं हम लोग, जो मैन मैन है वो पढ़ लेते हैं। पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पादित होती है, ठीक है, घास से, शैवालों से, वृक्षों से या घास के खेतों से। तो सबसे ज़्यादा आपका राइट आंसर रहता है ये किसका रहता है? शैवालों से होती है। किससे होती है? शैवालों से। निम्न में से कहाँ पर एक संरक्षित कक्ष कच्छ वनस्पति क्षेत्र है? तो इसका राइट आंसर कौन रहेगा आपका? पूर्वी घाट। कौन सा रहेगा? पूर्वी घाट। निम्न निम्नलिखित देश में से किसमें कुल भौगोलिक क्षेत्र के सत्तर परसेंट भाग पर वन पाए रखने का संवैधानिक प्रावधान है? तो इसका राइट आंसर रहेगा आपका कौन सा? सी रहेगा, भूटान। भूटान। समुद्री राष्ट्रीय पार्क अवस्थित है, समुद्री राष्ट्रीय पार्क अवस्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन? कच्छ की खाड़ी होगा। कौन होगा? कच्छ की खाड़ी। टेंगा वन विशेषता है, टेंगा वन विशेषता है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा कौन? डी, समशीतोष्ण क्षेत्र। ये आपको मैच वाले हैं, ठीक है, इससे हमें कोई मतलब है नहीं। लास्ट वाला देख लेते हैं, निम्न में से कहाँ पर एक संरक्षित कच्छ वन क्षेत्र है? कच्छ वन क्षेत्र है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? सी, यानी कि गोवा। तो ये आपके राष्ट्र आंसर है। तो ठीक है, आज के लिए हम इतना रखेंगे। नेक्स्ट कल एक अगल नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो सभी अपने दोस्तों को शेयर करें, ठीक है। ये UPTET के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, काफ़ी डीप क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो आज के लिए हम इतना रखेंगे।